कोरोना को लेकर देश के प्रदान मंत्री नरंदन मौदी के आवहन पर आजनता कर्फियूल लगाया गया जिसका सागर में ब्यापक असर देखने को मिला बहीं सहर में प्रमुक मारगों पर लोगों ने अपने अपने प्रतिश्टानों को बंद रखा और घरों में मौझुद रहे कलेक्टर और एस्पी ने अपनी टीम के साथ नेक छण किया बहीं लोगों को अपनी लापरवाही के कारण परेशानी का सामना करना पड़ रहा है बहुत से परिवार के साथ यात्रा करके स्टेशन पर बैठे हैं सागर में रेलवे का आवागवन वंध है परशासन द्वारा एहमदावाद गुजरा से आय हुए यात्रियों का चेक अप किया जा रहा है मेडिकल टीम पूरी तरह से मुस्तेद हैं और प्रियास लगातर प्रियास कर रही है इस बीमारी सिन्य पढ़ने में हमारी पहल सार्तक होगी और भारत के नागरेकों के द्वारा किये गए जनता कर्फ्यू का ब्यापक असर होगा बही लोगों ने अपनी अपनी छतों पर जालर घंटी बत्थाली बजा कर आवार जताया को समझा और सभी अपने घरों में हैं और आगे भी हमको इसी प्रकार से जो भी सरकार के निरेश प्राफ्त होते हैं उनका पालन करना है जिससे की हमारा सागर और हम सब लोग सेफ रही है कि मैंने कल अधार एक सचोवालेस में भी आदेश जारी किया है आप लोगों ने देख लिया होगा अभी तक आप सभी लोग को मिल गया होगा मैं चाहती हूं आप उसका प्रचार प्रसार करें लोगों को ने की बात है तो हम यह भी एंशोर कर रहे हैं कि समुह में लोग ए प्रतिष्ठान बन रहे हैं यह बिल्कुल अगर कोई पॉजिटिव मरीज है और चुपा रहा है और यदि टेस्ट में पॉजिटिव निकल आया तो निश्चित तोर पे आई पी सी के सेक्शन्स में और वन एक्टी एट में हम इसमें एफ इयार करें शराब की दुकानाओं के बारे में मेरी एक्साइज अस्टन कमिशनर एक्साइज से बात हुई थी उनके द्वारा भी यह भी बंद कराई जा रही है यह बहुत ही अच्छा कदम है यह जो महामारी विस्ट में फैल रही है ब्यापक रूप से उसकी रुख थाम के लिए आदानी मोदिवी का जो आ सागर से योडी ने उच के लिए बीरेंद्र बहरी के रिपोर्ट